किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। आज 23 जनवरी है, मैं एक गांव में आया हुआ हूं। ये सीकर ज़िले का गांव है Bamanwas, खंडेला तहसील में है। और दिल्ली से जो जयपुर का हाईवे है वो शाहपुर से एक रोड आती है खंडेला में, और वहाँ से करीब 8-9 किलोमीटर की दूरी पर है। एक <clears throat> यहाँ पर ये शर्मा परिवार रहते हैं और इनकी ज़मीन है, पैतृक ज़मीन है काफ़ी। तो इन्होंने यहाँ पर एक ये बागवानी का काम शुरू किया था लगभग 8 से 9 साल वर्ष पहले। इसके बारे में कोई अधिक जानकारी नहीं थी, लेकिन जैसा इन्हें इन्हें किसी ने बताया उसी तरह से इन्होंने उसको कहा और पेड़ लगाते चले गए। तो आइए मैं थोड़ी बात कराता हूँ जो हमारे ग्रुप के सदस्य हैं विनोद कुमार शर्मा जी, तो उनके भाई हैं ये छोटे, और विश्वनाथ शर्मा जी। विश्वनाथ जी, जो किसान आपको देख रहे हैं, आप उन्हें पहले अपना परिचय दो और इस बाग के बारे में बताओ।
मैं विश्वनाथ शर्मा, ग्राम Bamanwas का रहने वाला हूँ और यहाँ हमारी एक छोटी सी नर्सरी हमने लगाई है, जिसके अंदर हमने आंवले के पेड़ भी लगाए हैं, अमरूद के भी लगाए हैं और नींबू के पेड़ भी लगाए हैं। इसके अलावा बील के पेड़ भी लगाए हैं, लेकिन अधिक जानकारी नहीं होने के कारण हमने इनसे जानकारी ली और इनको बुलाया है और ये हमारे को विस्तृत जानकारी इनके बारे में देंगे।
यहाँ पर जो देखा है मैंने, ये लगभग इनका छः एकड़ का फार्म है, ये जो पोर्शन है, इस तरह के इनके पास और भी फार्म है। तो ये छः एकड़ का है जिसमें इन्होंने बागवानी शुरू की थी। इसमें विभिन्न प्रकार के पेड़ हैं, जैसे ये खजूर का पेड़ है, ये लगभग तीन साल पहले लगाया था, कल्चर वाली खजूर है। इसके साथ में जो आप देखोगे ये मौसमी के पेड़ हैं, इन्होंने जो लगाई हुई है ये इस तरह से, तो उस पर भी कहा गया था, लेकिन न उचित देखरेख है और न इसका सही प्रबंधन है। इसके बाद में आप देखिए ये आंवले का पेड़ है जो पीछे की तरफ है, तो ये आंवले का पेड़ है यहाँ पर, तो इस पर छोटे छोटे आंवले आते हैं। ये पता नहीं है ये कौन सी किस्म है, बहुत कम आंवले आते हैं, जबकि यहाँ पर पानी खारा होने की वजह से थोड़ा सा हल्का सा खारा पानी है, तो ये आंवला बहुत अच्छा होता है। और मुझे पता चला है कि अभी पास में एक आंवले का बाग है जिसे मैं देखने जा रहा हूँ। <clears throat> और जो यहाँ पर इनका जो कार्यकर्ता है रहता है, ये देखिए ये चार जानवर भी हैं, दो इसके बच्चे हैं और दो ये भैंस बैठी है, तो ये प्रबंधन है। और मेरे दूसरी तरफ देखिए एक इन्होंने ये पानी का भी अच्छा प्रबंधन किया हुआ है, ड्रिप लाइन बिछी हुई है सब में। ये देखिए <clears throat> ये यहाँ पे लाइन है ड्रिप की।
लेकिन जो सबसे बड़ी समस्या मुझे यहाँ पर लगी, एक तो ये बिल्कुल हपाजड़ वे में लगा हुआ बाग है। कहीं भी ऐसा नहीं है कि यहाँ पर आंवले हैं या <clears throat> आपका लहसुआ का पेड़ है तो कहीं बीच में मौसमी लगा दिया गया, कहीं बीच में खजूर लगा दी गई। और अधिकतर पेड़ जो है ना बहुत ही मरणासन अवस्था में है, जबकि आठ साल में पेड़ पूरे यौवन पर होने चाहिए थे। सबसे बड़ी जो कमी पाई, कभी भी इन पर बोर्डो पेस्ट का कभी भी इस्तेमाल नहीं किया गया। ये पता ही नहीं है कि जिसने भी इनको लगाया था, बताया था। और जो खाद प्रबंधन है, आप देखिए, मैंने देखा है कि इस तरह से ये खाद डाल देते हैं, तो उसे भी पता नहीं है ये ये कच्चा खाद है जो इसमें आपको वाइट ग्रब को इनवाइट करेगा। और बहुत बड़े बड़े पेड़ पर भी देखिए, ये थाले सिर्फ अंदर की तरफ ही बनाए हुए हैं छोटे छोटे। ज़मीन बहुत अच्छी है इनकी, थोड़ा सा इसका जो ज़मीन का जो पीएच है वो 8.2 के आसपास है इनका, जो मैंने इनकी रिपोर्ट पढ़ी है। कार्बन 0.45 के आसपास है, 0.45 है इनकी, तो जो कि एक अच्छा स्तर माना जाता है, जिसे हम और भी इम्प्रूव कर सकते हैं देखने के लिए। ये एक मैं पेड़ दिखाता हूँ आपको, आप देखिए इसकी कितनी बुरी हालत है इसमें। ये देखिए, ये कितना बड़ा पेड़ है, चारों तरफ से आपकी देखिए कितनी बड़ी कैनोपी है इसकी। और इसका थाला ये कुल एक मीटर का डिस्टेंस होगा, बस ये थाला बना दिया, जबकि यहाँ पर इसकी फीडिंग रूट है ही नहीं। और ये देखिए, ये जो गोबर है ये यहाँ पर ये पड़ा हुआ है, ये कच्चा गोबर है बिल्कुल, ये गोबर डाल दिया। और ये देखिए कितना इसकी जो है ना सारी ये छाल ख़राब हो गई, ये इसमें गोमोसिस की प्रॉब्लम है, ये देखिए ये निकलने लगा। तो पेड़ धीरे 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 ये मरता चला जाएगा। शायद इसमें लगता है कि कभी किसी ने बताया होगा, थोड़ा चूना लगाया हुआ है इसमें। ये देखिए कितनी हालत ख़राब है, जबकि ये कुल आठ साल का पेड़ है, बहुत अच्छी फसल आती है। इसी प्रकार ये पेड़ देखिए, ये जो है आपका आंवले का पेड़ है, बहुत अधिक पुराना नहीं लगता। और इसका भी देखिए, ये देखिए यहाँ से इसकी कटिंग की गई होगी, ये छाल फट गई इसकी, और ये यहाँ से इसमें भी इस प्रकार लगभग सभी पेड़ों में इनके गोमोसिस की प्रॉब्लम है। और ये यहाँ पर कुछ दिन पाला भी पड़ता है, और <clears throat> ये कहते हैं पाले के अनुसार है, लेकिन मैं नहीं मानता कि ये पाले का असर है, क्योंकि कुछ पेड़ इनके बहुत ही हरे हैं इसमें देखने के लिए। चलिए मैं कुछ और भी दिखाता हूँ आपको यहाँ। ये देखिए, ये भी आंवले का पेड़ है। इसका अगर सही प्रबंधन होता, ये जो ये छोटी छोटी शाखाएं हैं ये न होती और इनको ये दो या तीन को ही अच्छी तरह से प्रबंधन किया जाता तो ठीक होता। ये <clears throat> ये पेड़ भी देखिए, इसकी कितनी बुरी हालत है। ये देखिए, पूरा ख़राब हो चुके हैं। इनको रिवाइव करने में बहुत अधिक खर्चा आएगा और ना भी हो। और ये देखिए, यहाँ पे जानवर भी शायद बांधते हैं। ये देखिए, ये कच्चा गोबर पड़ा हुआ है इसका। ये कुछ पेड़ जामुन के भी मिले हैं। देखिए, बीच में से हरा है ये पेड़ यहाँ पर, लेकिन सबसे बड़ी समस्या ये है कि पेड़ जो है ना, इस तरह से कटिंग सही नहीं है और ये ऊपर से टूट गया है और ये पाले में ख़राब हो गया। ये सिर्फ देख रेख और सही ज्ञान न होने के कारण है, नहीं तो ये हालत नहीं होनी चाहिए थी पेड़ों की। ये अमरूद का पेड़ है, चार पांच अमरूद के पेड़ भी हैं इनके, <clears throat> जबकि इस इलाके में अमरूद भी ठीक होता है। और ये देखिए, ये मुझे नहीं लगता, पता नहीं कौन सी वैरायटी है, छोटे छोटे अमरूद थे। और वही देखिए, सब में सब सिर्फ थाले की प्रॉब्लम है, न इसकी कभी कटिंग हुई होगी अमरूद की, और अननेसेसरी ये बढ़ता चला गया। इसकी कटिंग भी हो सकती है, थोड़ा अच्छा भी हो जाएगा अमरूद ये। और ये देखिए, एक ये पेड़ है, ये किन्नू, किन्नू के भी पेड़ लगाए हैं, जबकि किन्नू यहाँ नहीं होना चाहिए, तो उसकी भी देख रेख सही नहीं है। ये इसने बीच में यहाँ पर गेहूँ बो दिए हैं। और इस प्रकार पूरे बाग में देखिए, आगे अनार के भी पेड़ हैं। जो सबसे अच्छा मुझे लगा है यहाँ पर नींबू, नींबू के पेड़ कुछ बहुत अच्छे हैं, जिन पर के हस्त बहार के नींबू आए हुए हैं, लेकिन सही देख रेख, सही टाइम पर उसका जो पेस्ट मैनेजमेंट है या डिजीज़ मैनेजमेंट है या फर्टिगेशन है, उसके न होने के कारण इस प्रकार इसकी हालत है। तो किसान साथियों, मैं आपको केवल ये बताना चाहता हूँ कि जब भी आप कोई बाग लगाएं, उससे पहले अच्छी तरह आसपास ये देखें कि उस इलाके में कौन से पेड़ होते हैं और उसमें से किसका भाव अच्छा मिलता है, फल किस पर अच्छे आते हैं और उनका क्या भाव मिलता है, और तभी देखकर ये निर्णय लें कि हमें कौन से पेड़ लगाने हैं। और जब आप पेड़ लगाने जाएं, या तो उसकी जानकारी हासिल कर लें पूरी अच्छी तरह से, या किसी <clears throat> कोई कंसल्टेंट हायर कर लें और उससे सलाह लें, एक सलाहकार रख लें कि भाई हमारा कौन से पेड़ होने चाहिए, कौन सी वैरायटी होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर किसी भी पेड़ में ये नहीं पता है कि ये कौन सी वैरायटी है। जो भी उसको मिला, जिसे कहा, उसने लाकर उसको लगा दिया। और ये देखिए, बाग में आठ नौ साल बाद ये हालत है बाग की। कुछ बेल के पेड़ हैं, दो तरह के बेल हैं, एक कांटे वाला है जिस पर छोटे बेल आते हैं और एक बड़ा बेल है और काफ़ी पेड़ इनके सूख गए हैं। ये डाई बैक के कारण भी हुआ है, जो उसके नींबू के पेड़ बहुत अच्छे थे, कुछ डाई बैक से सूख भी गए हैं। तो हम अब इसका जीर्णोद्धार करने की सोच रहे हैं इस पेड़ की। तो इन्हें एक प्लान बना कर देंगे कि किस तरह से इसका जीर्णोद्धार किया जाए और किस प्रकार इनको दोबारा से सुव्यवस्थित किया जाए। तो <clears throat> उसमें ऑप्शन होगा, इनको भी ठीक कर सकते हैं, उसके क्या फ़ायदे होंगे, क्या नुकसान होंगे, और अगर हम नया प्लांटेशन करते हैं तो कौन से पौधे होने चाहिए, उसका कितना फ़ायदा होगा, कितना नुकसान होगा, कितना खर्चा आएगा। ड्रिप का पूरा सिस्टम इनके यहाँ लगा हुआ था, लेकिन धीरे धीरे करके वो भी डिसमेंटल हो गया और ज़मीन बिल्कुल एक जंगल की तरह है। ज़मीन अच्छी है, कार्बन पॉइंट फोर फाइव बहुत अच्छी मानी जाती है, तो इसको अधिक बढ़वाएंगे भी। तो ये मैं आप लोगों के लिए एक छोटी सी प्रस्तुति लेकर आया हूँ, जो ये दिखाना चाहता था, अगर आप सही तरीके से बागवानी शुरू नहीं करेंगे तो बाद में आपको काफ़ी नुकसान उठाना पड़ सकता है। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।